मुझा नमस्कार, मैं हूँ असुम खान दिनबर की खबरों में सरसे पहले नज़र आलते हैं आज यो मुख्री समचारों पर विधांसाबा चुनाओं में हार की समिष्या करने में जूठी भाज़पा हार का फिटबेग लेने हनुमानगर पहुंची राज़र सप्पार सदन से लेकर सरक करक्भ करें दीन मज़़ूर पोले राज़र सप्पार टाउन्सान पुलिस्टी पड़ी कारवाई एक लाप चालीस हाज़ार जाज़ेट सरी आरूमी के रफ्तार राजसरी ये बास्केटबॉन फ्रादयोगिता संपन महिलावर्ग में हनुमान कर टीटी रश्टी देश लिएता विधानसावा चुनावों के बाद भाज़पा ने शुरू कर दी है हार की समिक्षा यानि अब भाज़पा कारे करता विधानसावा चुनावों में हुई हार का फीड़बेक ले रहे है प्रदेश इस सर पर हुए नेने के बाद भाज़पा ने प्रते जिलेवार प्रतनिती भेज हार का फीड़बेक लेने के लिए और लोगसबा चुनावों की तयारियों पर चर्चा करने की चाहिए। ऐसे में हनुमांगर पहुँचे विधाक राजिंदर सिंग्राठोड उन्हों निनारन होटल में भाजपाईयों से चर्चा की। विधान सबा चुनावों में होई हार के बाद प्रदेश में सत्ताक हो चुकी भाजपा ने अब हार की समिक्षा करने शुरू करती। ऐसे में हनुमांगर से फीडबेक लेने पहुचे राजिंदर सिंग्राठोड ने बताया कि विधान सबा चुनावों में भाजपा की होई हार के कारणों का पता लगाया जा रहा है ताकि लोगसबा चुनावों में उन कमियों को दूर किया जा सके। इसके अलाबा पार्टी कारेकरताओं के साथ चर्चा में जहां हार की समिक्षा की जा रही थी वहें लोगसबा चुनावों की तयारियों के लिए भी प्रेरित किया जा रहा था। जन्ता पार्टी का कारेकरता चर्वेते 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 के सित्थान पर हमेशा किरिया सीन रहता है। प्रदेश नेत्रतों ने प्रते एक जिले के अंदर विधान सभा की चुनावों की समिक्षा करने के लिए एक एक जुमिवार विक्तियों को बेजा है। पांच प्रतिसत मत अधिक मिले हैं पर दो तक्निकी रूप से वो 99 में विधायकों के साधा सब्ता में है राजिस्तान में इंटी इंट कंपनस्व की बात बहुत चली थी पर वसंद्रा जी के काम विकास के काम अज उसी का असर रहा कि मतदाताओं ने हमें कांग्रिस के दिगाओं जीतेंगे क्योंकि पत्रकारों से बाचीत में राजिनरसिन राठाओर ने सरकार को कर्जमाफी घोषना पर तंज कसा उन्होंने कहा कि राजसान की किसानों पर 99,600 करोण का कर्जा है लेकिन 18,000 करोण की घोषना केवल लोग लोग हावन है उन्होंने बिरोजगा सारी भत्ते को भी चुनावी घोषना करा दिया उन्होंने कहा कि किसान फिर करवट लेगा और इसका जवाब लोग सबाच उन्हों मिलेगा डाटों ने कहा कि भाश्वा प्रतिपक्ष की भूमी का निभाने करें तयार है सडक से लेकर सदन तक कॉंग्रिस को मश्बूर किय जाएका उनके आला नेताओं ने कांग्रिस के राश्चे दिक्स जी ने हर सबाह के अंदर एक दो तीन चार पांच छे साथ आट नो दस गिन कर लिए कहा कि दस दिन होंगे सत्ता में और किसान करजमुक्त हो जाएगा अब 99,600 क्रोड रुपे का करजा राजिस्तान के किसान पर है 18,000 क्रोड रुपे का करजा माप करने की बात कांग्रिस पार्टी ने की है एक आदेस मैं समस्तों पहला आदेस होगा जिसमें राजिस्तान के मुक्त के सचीव जो आदेस निकाल रहे हैं उसमें FD Finance Department की कंक्रेंस नहीं है यह मर्ग मरीचिका है किसान के साथ धोका है लोग लभावनी बात करके जो किसान को ठगा है अब किसान करवट लेगा बिरोजगार को हर मेने 3500 रुपे का रोजगार देने की बात 3500 रुपे बिरोजगारी बता देने की बात कांग्रिस पार्टी ने की इसका कोई अता पता नहीं हम सदन से लेके सड़क तक कांग्रिस को मजबूर करेंगे क्योंकि भॉरति जंतना पार्टि का पटिपक्स हमारे तहटोर विधायकों के साथ मजबूती से खड़ा है पिछली बार जब हमने सता ली थी कांग्रेश से तो कांग्रेश पार्टि के मध् 422 विधायक जीते थे इसलिए हम झायनता जनारदन के फैसले को सरमाते स्विकार करते वे हम सकारातमक प्रतिपक्स की भूमिका में मजबूती के साथ राजस्तान की है को रकूग की बात रखेंगे अपने जन गोशना पत्र में तीन लाइन लिखी थी राजस्तान के किसानों का करजा दस दिन में माप किसान पर करजा अलपकाली रिंड का नहीं है अब अलपकाली रिंड का करजा माप करने की बात करते हैं वो भी डिफॉल्टर की कर रहे हैं किसान ने ट्रेक्टर के लिए करजा ले रखा है, जमीन सुधार के लिए करजा ले रखा है, किसान ने अन्य करजे जो ले रखे हैं खेती के आधार पर उच करजों के बारे में सरकार मौन है, और अब सरकार डिफोल्टर्स का करजा माफ करने की बात कह रही है, उसमें भी सरक राजस्तानों को जीरो इंट्रेस्ट पर लोग दिया राजस्तान के इतियास में बेरिक वसंदाजी की सरकार ने प्रदेश बाहमत्री के अलाश मेगवाल जहां वैधान सबाचुरावों में हुई हार की समिक्षा कर रहे थे वहीं लोग सबाचुरावों में उनके शिरी गंगनगर से चुराव लड़ने के बाद पर उन्होंने कहा कि टिकट मांगने का अधिकार सबको है जिसे भी टिकट मिलती है पार्टी कारेकरता उसके साथ मिलकर जीद को लेकर काम करते हैं उन्होंने स्विकार गया कि सरह की चर्चा तो है ही पार्टी देती है ये निर्णे करना परदेश नेतरता उता और कंदरी है हमारी स्मिति का है इसमें सिम्हाना वकर पता नहीं लगा है जा सकते हैं टाउन धान पुलिस ने शिनिवार को बड़ी कारवाई करते हुए नशिली दावाई करते हुए चंदरा कारवाई करते हुए चंद्रा कारवो के साथ सुखपाल को गिरफतार क्या स्वी अनिल कयान ने बताया कि बार-बार मिल रही शिकायतों और नशीली दवाओं के कारोबार को रोकने के लिए पुलिस पुश्टाश में चोटी है पकल एक सूचना पर चंद्रा कारगो से जब टिबी लाके का एक सुखवाल नामक तसका दवाईयों के बड़ी खेफलेन है तो उसे टाउन पुलिस तवरा पकड़ा गया है और उसे करीब एक लाग चालीस अजार ट्रमडर टेबलेट ब्रामडर कहां से लाई गई ट्रांसप के दवाओं के कारोबार में जिल जा चुका है वहीं संगरिया में करीबन दो माह पहले पकड़ी गई बहत्तर हासा आरणाशीले टेबलेट के मामले में भी संदिक रहा था ये पूर्मडी डववाली में ड्रक्स की सप्लाई में बन रह चुका है इसके लाई संगरिया में 22 जार जो टेबलेट पकड़ी गई थी दो मेनी पहले उसमें भी इसका संदिक रह था 69 राजसरी सीनिय बास्केट बॉल प्रादयोगिता का समापन समाहरों हुआ समापन अउसर पर मुख्य अधिती थे श्री श्री एक हासार स्वामी विज्याननन माहराज वैस्पी अनिल कायर इससरपन महिलावर के फाइनल मुखाबले में हनुमानगर प्रतम और पुरिश वर्ग में जैपुर अकादमी ने पहला सांद हासिल कर ट्रॉफी पर कर सखिया टाउन की वियापार मंडल कन्या महाविद्यालियों में चल रही चारती वसिये उनत्रमी राजास्तरिय बास्केटबल प्रत योगिता का समापन रविवार को हुआ जिसमें मुख्य आती थी श्री श्री एक हासार स्वामी विज्याननन जिला पुलिस अधिक्ष्यक अनिलतायाल बास्केटबल चेयर्मेन विकरन सिंग शेखावत राजसान बास्केटबल असूसीशन के अधियक्ष अधिस सिंग राठोड विअपार मंडल शिक्षा समीती के अधियक्ष बाल कृष्ण गोल्यान रादे कृष्ण सिंगला संजे साराफ पवन साराफगी कृषी उपचमंडी चेयर्मेन पवन गोल्यान जोधा सिंग सुमन चावला आदी ने शिर्कत की अतीतियों ने बास्केटबॉल खेल कर फाइनल मुकाबले की शुरुवात की कौच विकास अगरवाल ने बताया कि कुल 42 टीमों ने भाग लिया है जिसमें 28 टीमें पुरुश वर्ग और 14 टीमी महिला वर्ग की शामिल हैं प्रत्योगिता के शुर्ग में जैपुर आकैडमी ने प्रत्थम सान, अश्वीर ने दूत्य सान, जैपुर ने तीसरा सान और हनुमानगर की टीम चौथे सान पर रही जैपुर आकैडमी से जीत कर रही है, तो इसलिए हमें बहुत खुशी हो लिए, मेरी पुरी टीम ने बहुत सेहोग किया है, उनके बिना ये जीत हासिल नहीं हो सकती थी, इसलिए मैं पुरी टीम का सेहोग और सब का धन्यवाद देना चाहती हूँ, मेरी मम्मी पापा का य का सेहोग है, सबसे जादा श्याम जी पांडे सर है, जिन्होंने उनके बिना ये टोर्नमेंट भी नहीं हो सकता और उनके बिना हम खेल भी नहीं सकते हैं, तो सबसे जादा धन्यवाद में श्याम जी पांडे सर को दोना चाहती हूँ, और उसके बाद विपार्मनल सिक्शा रही है और अब हमारा मक्सद रहेगा रास्थान टीम को उपर तक लाना है राड़ी इसमें सलेक्ट हुए अभी उमिद करते हैं कि अच्छा पर्टेशन करेंगा है काफी अच्छा टूर्णामेंट और्गनाइज कर रहा है काथिना ही है कुछ नहीं कभी विनर टीम कूल पर अच्छा रहा सब कुछ राजस्तान बास्केटबॉल असूसीशन के अध्यक्ष अजी सिंग्राठोड ने बताय कि प्रतियोगिता में च्वैनित खिलाड़ी भाबनगर गुजरात में होने वाली सीनियर नैशनल बास्केटबॉल प्रतियोगिता में राजस्तान की टीम का प्रतियोगिता में पुरुष वर्ग में अजमेर के कामरान खान वे महिला वर्ग में हनुमांगर के निशा शर्मा को सर्वस्रेश्ट खिलाड़ी का पुरस्कार भी दिया खेया वहीं कारेकर में उपस्तित आतीथियों का भी सम्मान किया खेया तक जो प्रतियोगता आइजिंट के गई उसके अंदर पुरुष और रास्तान की टीम बाहिला दोनों टीम हमारे उसके लिए यहां से बाग लेगी इस परतियोगता में दोनों टीम का चैन किया गया है और तीन तारिक को यहां से सह समान मेरे साथ में मेरे सीनियर खिलाड़ी भी है हमसे बन बच्चों को यह है कि बच्चे अपना विश्य बनता है आज कल पर खेर कूज में कहीं भी सर्विस में जाओ नंबर मिलते हैं तो मैं मेरा सभी बच्चों खेर खेलना चाहिए जिससे उनका स्वासित है ठीक रहे और उनके कैरियर में भी इसका पुड़ा लोग दा ती हो हर शाह मरो काज सरे हो हर शाह मरो काज सरे माया का बगी चाहां से जोर को बरस जे को यह लडी बटे सोरी करे को यह लडी बटे सोरी करे परस परस भार इंदर राजा परस परस समाज हो अभी और भी इंदेक्तरी दिन भर की खबरे पेबी हैपी मौडरन पीजी कॉलेज अ ब्रैंड फर क्वालिटी एजुकेशन स्टूडेंट्स के केरियर को ध्यान में रखते हुए विभिन प्रकार के कोर्सिस करवाए जाते हैं महा विध्यालय को ध्यान में रखते हुए समय समय पर विध्यार्थियों के लिए केरियर गाइडेंस सेमिनार आयोजित करवाता है महा विध्यालय में सभी प्रायोगिक विश्यों की सूसर्जित लेबुरिटरीज, प्लेग्राउंड तथा ट्रांसपोर्ट आदी की सुविधाएं उपलब्ध हैं श्री खुशालदास विश्वा विध्याले के और से शिक्षा के सरको औरुणुछा करने के उदिश्य से सॉफ्ट विज्ट टेक्नोलोजी प्रायवेट लिमिटेड चंडिगर के साथ M.O.U किया गया है इसके बाद अग्जित कंपनी बच्चों को टेक्निकल एजुकेशन देखी क्वांटिटी के साथ क्वालिटी एजुकेशन इस उदिश्य से स्केडी शिक्षन सहसान में टेक्निकल शिक्षा देने के लिए सॉफ्ट विज्ट टेक्नोलोजी प्रायवेट लिमिटेड चंडिगर के साथ M.O.U किया गया है डक्ट कुमार ने बताया कि हनुमानगर के बच्चे आगे जाकर टेक्निकल प्राफेक्ट नहीं होने से पिछड जाते हैं लेकिन अब S.K.D. में सॉफ्ट विज्ट के और से यह शिक्षा दी जाएगी इसके तहर टेक्निकल एजुकीशन संबन्दी वरक्शॉप वे प्रोग्रामों का आयोजन कमपनी के और से किया जाएगा वहीं इसके बाद कमपनी द्वारा प्लेस्मेंट भी दी जाएगी बहुत सरी अललक टेक्निकल प्राफेक्ट वारे सामने आई और दस या बारा बार इंको हमने को रस्मेंस किया उसके बाद हम लोगों को करनांस करने में कावे हुए और जब इनसे हमने जानकरी लेने की कोशिश की भी क्या टेक्निकल इपोड़ों आ रही है कि जब आप बड़ी-बड़ी उन्विश्टी के अंदर केंपर स्प्रिस्मेंट कर रहे हैं और हमारे यहां नहीं आना चाहिए तो कुछ समस्से हैं उन्होंने हमें बताई कि जैसे एक तो का कि कोई भी उन्विश्टी अपने परंपरागत जो स्लेबस है उसका डांच है उसे बाहर नहीं आ चाहती है जो भी उनके अकैडमी कोईश्टी की मेंबर्स हैं जो भी एक स्लेबस चलता रहा है आइटी सेक्टर की बात ही करें स्पेशल तो जो बच्चों नों से नौकनी मिलनी से कुछी तो उन्होंने सबसे पहले हमारे सामें शर्त रखी कि सबसे पहले तो आपको जो स्लेबस है व बच्चों को परशार्टी डवर्मेंट की तरफ जान देना पड़ेगा खुशालता स्वीश्व विद्याले में होर्स राइडिंग की शुरुवात भी की गई यानि अब बच्चों को होर्स राइडिंग सीख सकेंगे बताया गया कि बच्चों के मानसिख और शारेरिक विकास के लिए होर्स राइडिंग की शुरुवात की गई है जो केरियर औरिंडेडी ओपरिशनेटी होती है जिसके अंदर वो आर्मी, नेवी, एरफोर्स, आई टीवी पी जो पुलिस है उसके अंदर उनकी प्लिस्मेंट हो जाती है। जिले में 25 सेंटर बनाये गए थी जिसमें करीबन 85 प्रतिशित परिक्षार्थियों की उपस्त थी रही। जूतों का वित्रण किया क्या। जंक्षन के ढोली बस्ती पाहुचे युवाओं ने बच्चों में जूते जुराब का वित्रण करते हुए शिक्षा के वित्रे क्या। यह है जमीर जिन्दा है संस्ता से जुड़े नौचवान। दरिसल इन युवाओं ने ही इस तरह की संस्ता बना रखी है। जिसमें ये आपसी सायोग से जरूरत मंदों की सेवा करते हैं। इन युवाओं ने एक सो जूते जुराब का प्रबंद कर जरूरत मंद परिवारों के बच्चों को जूते जुराब का वित्रण किया। बताया गया कि सर्दी के मौसम को देखते हुए कंबल आदी का वित्रण भी किया जाएगा। कि आरां दोस्ता ने सयोग दिता इनना दाताय दिलोता नवाद को जोड़ है जिराब मैंनाल ते सो जोड़ा शूज देखते हुए जित्तों तक सेवा करांगे गानू साथी सांसता है कि माला बिजोर्ग है जितना कुले कपड़े लगते हैं नी होनसी कपड़े लगते हां करने कंबल दे रहें आसी जड़े गरीब है जड़ा द्वाई नी ले सकता साधे को ले आवे असी उन्हां द्वाई भी दुआ मांगे ते बंता नशाना करता होए और असी जित्तों तक साधी हैल्प हो सगी हैल्प करांगे जड़ा बच्चा पड़न नहीं सागदा असी उ और फोन पी मां इन्हों ने यह का कि आप मेरी उससे बात चबादो तो डॉक्टर नरेश्ट रियान एक ऐसे परसन है जो आपको रबे देते हैं और आपको आगे जाके उसका बहुत ज़दा पैलिकिट बिलेगा नए अडापने की बिलाए कोई भी तो डॉक्टर की टीम मेरे पास जब मैं अविट दाव आई तो मैंने डॉक्साथ सिर्थ की बात कर भाई है समझ भी होगी है तब इसा भी होता कि तिसी को लाग पर देंकि लोग आपको पर लीडे ऐसा कुछ भी नहीं होता कि हैने सुन में बहुता है कॉंस्लिक जो हो दिए है हमारे जो यहां के वरीज है वो कॉंसलिक पार्ट भो अच्छे से लेते नहीं है तब वो मुझीवत में होते हैं और उनकी मैं देक्टर रखाओँ और मैं कौर्पेट पर रहा हूँ आप पर शुष्कोर्ट में विल राव हूँ तो दोब यूजरी अपनी गंथ रहा रहते हैं जा आप अगवानों जा आप अगवानों सबसे बड़ी इसक्रिफ रिये कि अधना को सबसे पेरिशन आइंटीपे करना चीए कि हमारे शेरी के अंदर क्या जी स्क्रेटर अपर दिसक्रेटर पर ने इनाये थे पिए मेरा मोटापन तो नहीं है, डिको शुबर तो नहीं है, तो नहीं है, पिपी में कटरूर डेता ही निरेता है पिपोल साज़ों कहें तो मेरा बीपी 140-140 ही होगा ताफ आफ आफका 140 ही दो गलत ही है वो नॉर्मन हो इसका तो अपन सबस अपने रिस्पेक्टर हैं कि माज़स्टी का रिस्पेक्टर हैं जो भी हाट्टी वारी कर सकते हैं मेरे परिवार में किसे को जल्दी हाट्टी वारी तो नहीं हुए तो रिस्पेक्टर काउंट करते हैं तो पेरी बाल को उसी नहीं पालट हो जाएं कि मेरे यह वोर स्क्राइब को हैं और में होता करें कि हार्ट टेक हो जाता है उसके पाद अनलेज करता है मेरे किसे बड़ी ताथ बाद कुछ भी नीता और बड़ी बात है कि हार्ट की उमारिया जो परेडी पी नहीं बाद कि बहुत तो नीट इस्नोड इसनों कोड़ेशन होता है कि यह 10-10 सालों में पर कैशन लगा लगा थी है और फिर धीर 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 ती सारे कंपणेंस मिलाकर इसमारियों को प्र परमाद के लिए जाति पर नकिए तिसको करनों होता है उसमें सर्दी में है तो और नौर्मल है पर फिटी यूज़ी डाइट बेलेंस जाइट इसमें हरा और सफेद का मिश्रण हरा मतलब पालक मेथी स्प्रिंग अनिया, गुंद्ली वाले प्याज के हरे पत्ते, गोभी, पत्ता गोभी, फूल गोभी, सफेड मतर दूद, दई, छाज और उसके अलावाद तिल और बदाउं, इनमें केल्शियम का कंटेंट प्रचुर अच्छी मात्रा में होता है, यह आप लेंगे तो आपकी बिल्डा हॉस्पिटल जैपुर से हमारे बीच दो डाक्टर स्वस्थे की जानकरी के लिए यहां एक सेमिनार करवाया गया था, उन्हें उसमें डॉक्टर सनील बैनिवाल जी ने और डॉक्टर अरुन पतानिय जी ने हमें हेल्थ के बारे में बहुत ही मतरपुरन जानकरी करने का मतलों यही था जो चोटी मटी बातें जो हम इग्नौर कर देते हैं उसके बारे में आज इनसे कोश्टन जो भी मंद में थे इनसे किये और इन्हों ने बड़ा ही अच्छे रूप से हमें बताया और इसे के सामतर सामावत हुए रुज़ों आदेक ते लिए समाचा लोगा नोज़ कर दो